देखिए क्या क्वेश्चन है, थोड़ा समझने वाला क्वेश्चन है। X power m y power m equal to this and this, पर इसमें जब भी कभी वैल्यू पूछें तो मेरे दिमाग में एक चीज रहती है कि मैं वैल्यू भी रखता हुआ ही चलूंगा। X क्या दिया है वन और y क्या दिया है टू। बेटर है कि इसको आप इंप्लिसिट फंक्शन से करते तो आप ऐसा लिखते log m m log x, देखो log लेते तो ये लिखते n log y minus, इसको एक साथ लिख सकते थे, यस और नो। अब देखिए मैं आपको बताता हूं सिंगल स्टेप, फिर अगर समझ में नहीं आया तो पूछना। Dy by D x करते तो माइनस m upon x, तो x की वैल्यू वन है, इसका zero minus m plus n upon three, क्यों? क्योंकि x plus y three है। अपॉन बोलो n upon two, y की वैल्यू टू दी है, minus m plus n upon बोलो बेटा फिर से थ्री, यस और नो। इसमें मिलेगा थ्री, इसमें मिलेगा थ्री टू जा सिक्स, ऊपर गया सिक्स तो टू तो आना ही है। अब बताओ टू ना इसमें है ना इसमें, अब ये और ये दो में से एक पॉसिबिलिटी है, पर मान लो by chance m n cancel हो रहे होंगे तो वो होगा, इतना तो खत्म हो गया। अब बताओ क्या हुआ, three m minus m minus n, तो क्या लिखोगे two m minus n upon, यहां बोलो थ्री एन माइनस, तो ये हो जाएगा, देखो एक माइनस बाहर लिखना ही था जो लिखा हुआ है, ऐसा लिखना careful, three m sorry two m minus n upon two ऊपर आ गया था, आ, कितना जाएगा three n minus n, two n minus एक minute, three n minus two m minus two n, तो ये मिलेगा n minus two m, minus common निकल के कैंसिल, तो correct answer is two, correct answer is two. Yes और नो? वन बाय टू नहीं होगा बेटा इसका। इंप्लिसिट फंक्शन जब लगता है जब x और y separate नहीं होता। अगर फंक्शन का फॉर्मेट ये है, अगर फंक्शन का फॉर्मेट ये है, is means कि इसमें इंप्लिसिट फंक्शन का फॉर्म लग सकता है जब भी x और y separate ना हो। और इंप्लिसिट फंक्शन के लिए आप हमेशा ये वाला फॉर्मूला यूज करिए, del f upon del x upon, मतलब new differentiate with respect to x numerator upon differentiate with respect to y denominator. तो सेवन समझ में आ गया। सबसे पहला काम जिसको अभी बाई चांस नहीं आया ध्यान दीजिए। देखिए क्या होता है, मैं आपको जो बोलता हूं हमेशा, मेंटल वर्क जितना करोगे उतना फायदा है। सबसे पहले लॉग लिया, तो जब आप लॉग लेते यहीं पे सोचो तो बताओ m into N लगता। लॉग लेने से फायदा ये हुआ कि बहुत जल्दी सब क्लियर हो गया, और इसको इधर लाते तो ये लिखते अब मैंने इसका DIFFERENTIATION किया बेटा, और मैंने क्या करा, वैल्यू भी पुट कर दी। तो m upon x इसका नहीं लिखा, minus m plus n upon इसका DIFFERENTIATION किया तो x plus y, x का वन होता है। अब यहां पर बस अगले क्वेश्चन मैंने n की वैल्यू लिख दी थी बस, और x की वैल्यू, तो n upon y minus m plus n upon x plus y, और अब x y की जो वैल्यू दी है वो रख दी, तो m upon one minus m plus n upon three, n upon two minus m plus n upon three, और सॉल्व किया तो आंसर आ गया टू। ये इसमें किया था मैंने।